स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel unique academic institute में। हमेशा की तरह मैं आपके साथ हूं राहुल चौधरी और आगे आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो बिहार बोर्ड से जो आपकी पुस्तक है हिंदी की हिंदी की जो पुस्तिका है उससे आज हम लोग एक कविता करने वाले हैं। पुस्तिका दिगंत भाग दो है और उससे आज हम लोग एक कविता करने वाले हैं जिसका शीर्षक है छप्पय और ये नाभादास द्वारा रचित है, नाभादास जी के द्वारा इसकी रचना की गई है। इसके पहले अगर हम बात करें तो जो इसका पोएट्री सेक्शन है, जो इसका काव्य खंड है, काव्य खंड से हम लोगों ने कुछ रचनाएं की हैं, जैसे मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित करबक, सूरदास जी द्वारा रचित पद और तुलसीदास जी द्वारा रचित पद हमने भावार्थ किया है लाइन बाय लाइन। और जो आपको मिल जाएंगे, कहाँ मिल जाएंगे तो वो आपको प्लेलिस्ट में जा कर के आप उसको ढूंढ सकते हैं। और आज हम लोग करने वाले हैं छप्पय, जिसकी रचना नाभादास जी के द्वारा की गई है। तो चलिए, जैसा कि हम लोग हमेशा करते हैं, किसी भी रचना को पढ़ने से पहले उसके लेखक, उसके रचनाकार के बारे में के बारे में बात करते हैं। तो आज भी हम उनके बारे में पहले बात करेंगे, नाभादास जी के बारे में पहले बात करेंगे। लेकिन हम उनके बारे में बात करें इससे पहले एक बार आपको याद दिलाना चाहेंगे कि अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना विलंब के इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ आपको ट्वेल्थ से संबंधित हिंदी और इंग्लिश के सभी वीडियोज़ बड़ी आसानी से मिलने वाले हैं और वो आप तक पहले पहुंच जाएं, इसलिए बेल आइकन दबाना भी ना भूलिए। और चलिए हम बात करते हैं आज इस शीर्षक की, जिसकी रचना छप्पय शीर्षक की, जिसकी रचना की है नाभादास जी ने। नाभादास जी का जन्म 1570 ईस्वी में अनुमानित। अब ये अनुमानित शब्द जो है ये कभी-कभी आपको परेशान करता होगा कि ये अनुमानित क्यों, जो भी मिले हैं अभी तक अनुमानित ही क्यों मिले हैं, कोई भी ऐसा क्यों नहीं मिलता जिसमें प्रमाणित हो। तो मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि इनके जन्म की जो तिथि 1570 मानी जाती है, इसका कोई प्रमाण किसी के पास नहीं है और अगर प्रमाण नहीं होता है तो उसको अनुमानित ही कहना पड़ता है, ये प्रमाणित नहीं है। और इनका निधन 1600 ईस्वी माना गया है, यह भी अनुमानित है, ऐसा कहा जाता है। अब यानी कि 1570 और 1600 के बीच केवल 30 वर्षों का फासला है, लेकिन ये दोनों ही तिथियां अनुमानित है। इनके बारे में कुछ और बात अगर हम जान लें तो इनका जन्म जो है वह दक्षिण भारत में हुआ था। जब ये शैशवावस्था में थे तभी इनके पिता का निधन हो गया था और उस क्षेत्र में बहुत बड़ा अकाल पड़ा था। और अकाल पड़ने के कारण जब रोजी रोटी की समस्या उत्पन्न हो गई तो ये अपनी माता के साथ जयपुर राजस्थान में आकर के रहने लगे।
बदकिस्मती का आलम यह था कि बहुत ही जल्द इनको अपने माता से भी विछोह का सामना करना पड़ा, यानी अपनी माता से भी अलग हो गए। अगर इनके शिक्षा दीक्षा की बात करें तो इनके जो प्रतिपालक थे, जिन्होंने इनका लालन पालन किया, और इनके गुरु, इन दोनों की देख रेख में इन्होंने जो स्वाध्याय के माध्यम से, सत्संग के माध्यम से जितना संभव हो सका उतना ज्ञान अर्जन किया। अब इनके गुरु का जिक्र करना भी यहाँ पर बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब मैंने कहा गुरु के माध्यम से, तो इनके गुरु जो थे वो अग्रदास जी थे, यानी अग्रदास जी के ये शिष्य थे और अग्रदास जी रसीक संप्रदाय के संस्थापक थे। ये बात भी जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि अग्रदास जी रसीक संप्रदाय के संस्थापक थे। अगर हम कहें कि ये किस काल के कवि थे, कुछ चीज़ इनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है ताकि ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करते समय आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होती। सबसे पहले बात करते हैं कि किस शाखा के कवि थे, तो निर्गुण शाखा के कवि थे। ठीक है, पहला चीज़ कि ये किस शाखा के कवि थे, तो निर्गुण शाखा के कवि थे। किस समाज से आते थे, तो दलित वर्ग से आते थे, दलित समाज के विद्वान थे ये। और कैसे संत थे अगर बात करें तो ये थे विरक्त जीवन जीने वाले संत थे, विरक्त जीवन जीते हुए एक संत थे। और मतलब अगर बात करें किस काल के कवि थे, तो ये भक्ति काल के कवि थे। और इनकी रचनाएं जो ज़्यादातर होती थी, इनकी कृतियां जो ज़्यादातर होती थी वो धार्मिक होती थी। जैसे भक्तमाल इनका एक धार्मिक ग्रंथ है, भक्तमाल इनके द्वारा रचित है जो धार्मिक ग्रंथ है। और भक्तमाल के अलावा इन्होंने अष्टयाम, और अष्टयाम में रामचरितमानस की दोहा चौपाई शैली जो है उसमें भी इन्होंने लिखा है उसको। और रामचरित संबंधी प्रकीर्ण पदों का भी संग्रह इन्होंने अष्टयाम नामक कृति में की है। अब जो अगर बात करें तो हम और इनके बारे में क्या जान सकते हैं, तो हम इनके बारे में ये जान सकते हैं कि नाभादास कैसे कवि थे, किसके समकालीन थे, तो नाभादास जी तुलसीदास जी के समकालीन थे। अगर कहा जाए कि ये किसकी रचना का बहुत सम्मान करते थे, तो सूरदास जी की रचनाओं का ये बड़ा सम्मान करते थे। अगर ये कहा जाए कि किस धारा के कवि थे, तो सगुणोपासक राम भक्त धारा। तो इनकी जो धारा थी वो राम भक्त की धारा थी, लेकिन सगुणोपासक, सगुणोपासक में होता है निर्गुण और सगुण भक्ति धारा होती है, तो सगुणोपासक में मूर्ति पूजा जो है वह मान्य है, प्रमाणिक है। तो सगुणोपासक राम भक्त धारा के ये कवि थे। अब हमको लगता है ऐसा कि हमने यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में जान ली है। अब आगे बढ़ते हैं।
देखते हैं कि ये क्या है। अब आगे रचना की ओर बढ़ते हैं और इनके बारे में और कुछ जानने का प्रयास करते हैं, रचना के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं। हाँ, एक चीज़ और हम लोग जान लेते हैं कि यह जो लिया गया है ये कहाँ से लिया गया है। यह कविता जो हम अभी पढ़ने जा रहे हैं छप्पय, ये कहाँ से ली गई है? तो यह भक्तमाल से संकलित है, यानी भक्तमाल से ली गई है। और जो किस किस के बारे में है तो वो आप अपनी पुस्तक में जैसे ही उसको उल्टाएंगे तो आपको दिखाई दे देगा कि जो पहला छंद है वो कबीर जी के बारे में है, कबीर जी पर आधारित है, और दूसरा जो छंद है वो सूरदास जी पर आधारित है। जैसा कि हम लोग करते हैं कि किसी भी कविता को पढ़ने से पहले यह भी बात करते हैं कि यह किस छंद में रचित है, तो आपको ये जानकर हैरानी नहीं होनी चाहिए कि छप्पय स्वयं एक प्रकार का संयुक्त छंद है। छप्पय जो है वह एक प्रकार का संयुक्त छंद है और इसमें दो छंद होते हैं, एक रोला और दूसरा उलाला। शुरुआती के जो चार चरण होते हैं वो रोला छंद में रचित होते हैं, जिसमें 24 मात्राएं होती है, और जो बाद के दो चरण होते हैं वो उलाला छंद में रचित होते हैं और उसमें 28 मात्राएं होती है। अगर शुरुआती चार चरणों की बात करें तो 11 और 13 की पर यति होता है, उसमें 11 और 13 पर यति होता है। और अगर दूसरे दो अंतिम दो चरणों की बात करें तो 28 में से 15 और 13 पर यति होता है। यह छप्पय छंद एक प्रकार का मात्रिक छंद है। अगर पूर्ण रूप से इसको जानें तो यह एक विषम मात्रिक छंद है। ठीक है, अब हम इस छंद के बारे में जान गए हैं तो अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इससे आगे बढ़ें। हाँ, एक बात अगर मैंने आपको पहले नहीं बताई है तो जान लीजिए कि संयुक्त मात्रिक छंद है। संयुक्त मात्रिक छंद यानी इसमें दो छंद मिले हुए हैं, एक रोला और दूसरा उलाला। तो चलिए अब हम बात करते हैं इन दोनों छंद की जो रचित है, किसके ऊपर रचित है। पहला जो छंद है वो कबीरदास जी के ऊपर रचित है। तो चलिए कबीरदास जी के इस छंद को देखते हैं। भगत विमुख जे धर्म सो सब अधर्म करी गाय, योग यज्ञ व्रत दान भजन बिनु तुच्छ दिखाए। यहाँ पे जो कवि कहते हैं कि जो भक्ति अगर न हो, अगर भक्ति नहीं है तो सभी धर्म जो है वो अधर्म है, क्योंकि भक्ति अगर नहीं है तो धर्म का कोई औचित्य है ही नहीं, तो फिर धर्म किसी प्रकार से श्रेष्ठ कहा ही नहीं जा सकता, उसमें धार्मिक संपन्नता की बात की ही नहीं जाती। चाहे आप कितने भी यज्ञ कर लो, योग कर लो, व्रत कर लो, दान कर लो, भजन कर लो, ये सब बिना भक्ति के बहुत छोटा है, ऐसा यहाँ पे कवि कहना चाहते हैं। हिंदू तुरक प्रमाण रमैनी शब्दी साखी, पक्षपात नहीं बचन सभी के हित की भाषी। हिंदू तुरक प्रमाण रमैनी शब्दी साखी। अब कहते हैं कि हिंदू तुरक प्रमाण रमैनी सबही के रमैनी शब्दी शाखी। अब कुछ चीज़ें हमको यहाँ पर देख लेते हैं। पक्षपात नहीं बचन सभी के हित की भाषी। जब किसी भी धर्म की बात वो करते हैं, कहते हैं कि चाहे आप कुछ भी कर लो, पक्षपात, जो पक्षपात मतलब होता है किसी को श्रेष्ठ और किसी को नीचा दिखाना। तो पक्षपात जैसे आप बात कर सकते हैं हिंदू धर्म में होता है कि चार वर्ण है और चार आश्रम है, छह दर्शन है, तो ये इस सबको नहीं मानते हैं, ये इन चीज़ों को जो है, इन चीज़ों के विरोधी रहे हैं। इनको प्रत्यक्ष हुआ है यहाँ पर इस बात का, मतलब आप कह सकते हैं कि इनको इस बात का ज्ञान हुआ है, आभासित हुआ है, ये चीज़ें आभासित हुई इनको कि नहीं, यह जो है यह गलत है और ये नहीं होना चाहिए, पक्षपात जैसी चीज़ें। तो ये मतलब आरोप लगा रहे हैं, एक प्रकार से आलोचना कर रहे हैं उन चीज़ों की, किसकी, तो जो पक्षपात है, चाहे वार्णिक पक्षपात हो, वर्ण का पक्षपात हो या आश्रमिक पक्षपात हो या फिर दर्शन के पक्षपात हो, तो इस सब का ये विरोध कर रहे हैं, इस सब के पक्ष में ये दिखाई नहीं देते हैं और किसी का ये उस पर मोल नहीं कर रहे हैं। अब जो उलाला छंद है उसमें क्या है, आरूढ़ दशा है जगत पे, मुख देखी नहीं बनी, कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम सटदर्शनी। अब कहते हैं यहाँ पे कि आरूढ़ का मतलब होता है सवार होना, दशा है जगत पे, मुख देखी नहीं बनी, और भनी का मतलब होता है वर्णन किया जाना, और कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम सटदर्शनी। तो कबीर जो है वो कानी नहीं रखते, मतलब किसी भी प्रकार का मतलब द्वेष रखने का बात ही नहीं करते हैं, चाहे आर्य हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, और इन्होंने सबको स्पष्ट रूप से जो है धर्म के प्रमाण के सिद्धांत की बात जो है उन्होंने बताई है। इनका मानना है कि धर्म का जो प्रमाण होता है वो सिद्धांतिक होता है और उसकी सिद्धांत को इन्होंने बताया है। यानी आप अगर कुल मिलाकर कहें तो कबीर जाति पाति के भेदभाव से ऊपर उठकर केवल शुद्ध अंतःकरण से की गई है, मतलब हृदय की गहराइयों से की गई भक्ति को श्रेष्ठ मानते हैं और इसी बात को यहाँ पर लिया गया है। अब आप इसको सहृदय आलोचनात्मक प्रतिभा जो है यहाँ पर ये कवि की दिखाई आपको देती है, जिसमें वो वर्णन कर रहे हैं, कबीर जी के गुणों का वर्णन कर रहे हैं और इस में इन्होंने इतने बेहतर तरीके से सिर्फ एक छंद के माध्यम से कबीर जी की जो वर्णन है कबीर जी का काफ़ी सुंदर से कर दिया है। पहले ही हमने आपको बताया था कि ये लिया गया है कहाँ से, भक्तमाल से लिया गया है। भक्तमाल शीर्षक की अगर आप बात करें तो भक्तमाल यानी भक्तों की माला, तो इसमें आपको जितने भी भक्त हुए हैं, चाहे जिस प्रकार के सगुण भक्ति धारा के हो या निर्गुण भक्ति धारा के हो, उनका वर्णन आपको इसमें देखने के लिए मिलता है। तो बहुत खूबसूरती के साथ उन्होंने सहृदयता के साथ हृदय से स्वीकार करते हुए और अपना जो इनकी जो अपनी प्रतिभा है, आलोचनात्मक प्रतिभा है, उसको इन्होंने यहाँ पे रख दिया है। और कबीर जी का वर्णन श्रेष्ठ शब्दों में, श्रेष्ठ, श्रेष्ठतम शब्दों में उन्होंने यहाँ पे किया है कि कबीर जी जो थे वो जाति पाति के भेदभाव को नहीं मानते थे और केवल उसी को भक्ति मानते थे जिसमें अंतःकरण की शुद्धि हो, यानी आत्मा की शुद्धि हो। वो हमेशा विरोध करते थे, चाहे वर्ण हो, आश्रम हो, दर्शन हो, इस सब का इन्होंने कभी भी अपने ऊपर बोझ लिया नहीं। इन्होंने तप, योग, ज्ञान, धर्म, सॉरी तप, योग, यज्ञ, दान, व्रत आदि चीज़ों को काफ़ी तुच्छ बताया है, काफ़ी छोटा बताया है, तब तक जब तक कि आप का अंतःकरण शुद्ध नहीं हो, जब तक कि आपके हृदय में, आपके अंतः हृदय में भक्ति की भावना जागृत न हुई हो। तो चलिए अब हम दूसरे छंद की तरफ आते हैं। जो दूसरा छंद है ये पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ कि ये सूरदास जी के ऊपर रचित है। और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपके लिए है वो ये है कि ये भक्तमाल से लिया गया है। भक्तमाल शीर्षक ही इस बात को स्पष्ट करता है कि इसमें भक्तों की माला है। कबीर एक भक्त हुए, उसके बाद क्या कहते हैं, अगर आप देखें तो सूरदास एक भक्त ही हुए। तो अब हम सूरदास जी की तरफ आते हैं। कबीर जो कि निर्गुण भक्ति धारा के कवि थे, जबकि सूरदास सगुण भक्ति धारा के कवि थे। सूरदास के पदों का वर्णन इसमें ये करते हैं। कहते हैं, उक्ति चौज अनुप्रास वर्ण स्थिति अतिभारी, वचन प्रीत निर्वही अर्थ अद्भुत तुकधारी। प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भासी, जन्म कर्म गुण रूप सब ही रसना प्रकाशी, विमल बुद्धि हो तासुकी जो यह गुण श्रवणीन धरे, सुर कविता सुने कौन कवि जो नहीं सिर चालन करे। कहते हैं कि सूरदास की कविता जो होती है वो भारी और उनमें युक्तियां जो होती है वो नई होती है, उसमें चमत्कार, चातुर्य, बड़े अनोखे अनूठे अनूठे अनुप्रासों का इसमें प्रयोग होता है और जो उसमें वो वर्णों का प्रयोग करते हैं वो यथार्थ की दृष्टि से यानी यथार्थ को सिद्ध करने वाले होते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो ये कब सॉरी सूरदास जी का वर्णन ये कर रहे हैं कि सूरदास की कविता जो होती है वो यथार्थवादी होती है, बहुत ही अनूठे अनुप्रास का उसमें प्रयोग किया गया होता है और उसमें युक्तियाँ जो दी जाती हैं वो सभी युक्तियाँ नई होती है और बहुत ही भारी होती है। चातुर्य का दर्शन आप उसमें कर सकते हैं। कहते हैं कि अपनी कविताओं में, अपने कवित में जिस प्रकार से सूरदास जी कहते हैं, प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भासी, जन्म कर्म गुण रूप सब ही रसना प्रकाशी, विमल बुद्धि हो तासु की जो यह गुण श्रवणिन धरे, सुर कवित सुनि कौन कवि जो नहीं सिरा चालन करे। यानी कि कह रहे हैं यहाँ पर वो कि जिस भी चीज़ को, जिस कवित में जिस प्रकार के वचनों का वो उठाते हैं, प्रसंग उठाते हैं, प्रेम उठाते हैं, उसका अंत तक सूरदास जी जो है निर्वहन करते हैं। उनकी कविताओं में आपको तुकों का बहुत ही खूबसूरत संगम दिखाई देता है और सूरदास जी के हृदय में प्रभु की जो दिव्य दृष्टि है उनकी संपूर्ण हरि लीला का प्रतिबिंब दिखाई दे देता है आपको। यानी कि सूरदास जी जब रचना करते हैं, हमने पहले भी सूरदास की जो रचना पढ़ी है और हमने वहाँ भी यह बात कहा था कि यह विश्वास ही नहीं होता लोगों की, वो देख नहीं सकते थे क्योंकि उनकी रचनाएं इतनी ही प्रभावशाली होती है, ऐसा लगता है जैसे उन्होंने भगवान श्री कृष्ण के दर्शन ही करा दिए। तो वो चीज़ वहाँ पे उनके हृदय में प्रभु की पूरी दृष्टि आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देती है और पूरी हीरा हरि लीला जो है उस स्पष्ट कर देते हैं सूरदास जी। उन्होंने प्रभु के जन्म, कर्म, गुण, रूप सभी का वर्णन अपनी दिव्य दृष्टि से देखकर किया है। अपनी जीभ से उस वचनों को उन्होंने प्रकाशित कर दिया और देखा किस चीज़ से है तो दिव्य दृष्टि से देखा है, क्योंकि उनकी जो लौकिक आंखें हैं, जो दुनिया देखने वाली आंख है, वो तो है ही नहीं, तो उन्होंने अपनी दिव्य दृष्टि से, अंतःचक्षु से उसको देखा है। और कहते हैं जो कोई भी सूरदास भगवत गुणगान को अपने श्रवण में धारण करता है उसकी बुद्धि जो है विमल बुद्धि हो तासु की, जो यह गुण श्रवणिन धरे, जो भी उन गुणों को श्रवण करता है, अपने हृदय में उतारता है, उसकी बुद्धि जो है वह पवित्र हो जाती है, विमल हो जाती है। कि और अंतिम पंक्ति में कहते हैं कि ऐसा कौन सा कवि है जो सूरदास जी का कवित सुनकर प्रशंसापूर्वक अपना शीश न हिलाए। तो यहाँ पे ये काफ़ी प्रभावित है, नाभादास जी जो है वो सूरदास जी से काफ़ी प्रभावित है। कहते हैं कि सुर कवित सुनी कौन कवि, सूरदास की कवित को सुनकर ऐसा कौन सा कवि है जो नहीं सिर चालन करे, यानी जो उनके चरणों में अपना शीश न नवा दे, उनकी भक्ति को देख करके, उनके भक्ति के अनूठे ढंग को देख करके। तो यह छंद जो है ये पूर्णतया सूरदास जी को समर्पित है, सूरदास की प्रशंसा में रचित है। और पहले भी हमने कहा था कि वह कौन से कवि हैं, यह प्रश्न हो सकता है।
जिसकी कविता सुनकर कवि नाभादास जो है वो सिर झुका लेते हैं, तो सूरदास की कविता को सुन करके कवि जो है वह नतमस्तक हो जाता है और यहाँ भी उन्होंने अपनी नतमस्तकता को प्रदर्शित किया है। तो आशा करता हूँ बच्चों की आपको ये वीडियो, यह कविता समझ में आई है। हम मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।